Welcome back in another lecture of polity. For latest update आप हमें हमारे टेलीग्राम चैनल या फिर हमारी website that is W W W dot Arora I S dot com पर फॉलो कर सकते हैं। सो, अब तक हम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ तक जो लक्ष्मीकांत की बुक है उसको कवर कर चुके हैं। सो, आज हम कंटिन्यू करेंगे हमारा Non-Constitutional Bodies का टॉपिक। सो, सबसे पहले हम देखेंगे कि Non-Constitutional Bodies होती क्या हैं। Non-Constitutional bodies are those bodies which are established after passing an act of a parliament. कि वो बॉडीज जिनको पार्लियामेंट का कोई एक्ट पास करके उसके बाद एस्टेब्लिश किया जाता है उनको क्या बोलते हैं हम? Non-Constitutional Bodies, क्योंकि इन बॉडीज़ के बारे में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ भी मेंशन नहीं किया गया होता है। That is it means these institutions are not mentioned in the constitution, कि इन इंस्टीट्यूशन के बारे में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है। सो, कौन सी कौन सी बॉडीज़ हैं ये? सबसे पहली है नीति आयोग, नेक्स्ट है national human right commission that is NHRC. तो ये यहाँ पे इनकी शॉर्ट फॉर्म्स दे रखी हैं, लेक्चर में मैं इन्हीं को आगे यूज़ करने वाली हूँ, सो आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है state human right commission that is SHRC. Next है central information commission that is CIC. Next is state information commission that is SIC. Next है central vigilance commission that is CVC. Next is central bureau of investigation that is CBI. Next है Lokpal and Lokayuktas. So next is National Investigation Agency that is NIA. Next है National Disaster Management Authority that is NDMA. So अब इन सारी बॉडीज़ को हम एक चार्ट की फॉर्म में देखते हैं। सो, इस साइड जो है वो सारी Non-Constitutional Bodies के बारे में लिखा गया है और इस साइड टाइप्स ऑफ बॉडी, उनकी अपॉइंटमेंट, जितने भी मेन मेन टॉपिक्स हैं उनके बारे में लिखा गया है। सो, सबसे पहले आती है हमारी नीति आयोग। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये बॉडीज़ किस टाइप की हैं, कि टाइप्स ऑफ बॉडी। सबसे पहले है नीति आयोग। नीति आयोग क्या है? एक नॉन statutory body है। नॉन statutory body का क्या मतलब है यहाँ पे कि जिस बॉडी को किसी एक्ट के थ्रू नहीं बनाया गया है। सो नेक्स्ट है एनएचआरसी। सो एनएचआरसी जो है वो एक statutory body है। नेक्स्ट is SHRC, ये भी एक statutory body है। नेक्स्ट is CIC, ये भी एक statutory body ही है। एंड एसआईसी भी एक statutory body है। नेक्स्ट is CBC, CVC जो है वो भी एक statutory body है। एंड जो सीबीआई है वो एक नॉन statutory body है, इनकी इसको एक्ट के थ्रू नहीं बनाया गया है। नेक्स्ट है uh, Lokpal and Lokayuktas and NIA, ये दोनों भी एक statutory bodies ही हैं। एंड जो एनडीएमए है ये एक अपेक्स बॉडी है। सो नेक्स्ट अब हम देखते हैं इनके बारे में अपॉइंटमेंट्स कि कौन किसको अपॉइंट करेगा। सो, सबसे पहले आता है हमारा एनएचआरसी।
एनएचआरसी में जो है कौन अपॉइंट करेगा एनएचआरसी के मेंबर्स को? प्रेसिडेंट। एंड जो एसएचआरसी है ये स्टेट के लिए है, सो दैट्स वाई यहाँ पे जो अपॉइंट करेंगे वो करेंगे गवर्नर। सो नेक्स्ट आते हैं हमारे सीआईसी। तो सीआईसी में कौन अपॉइंट करेगा? प्रेसिडेंट करेंगे on the recommendation of a committee. यहाँ पे प्रेसिडेंट के द्वारा जो है वो अपॉइंट किया जाएगा एक कमेटी की रिकमेंडेशन पे, और उस कमेटी के मेंबर कौन होंगे? प्राइम मिनिस्टर और ओपोजिशन के leader in Lok Sabha. Next is union cabinet minister. So next आती है हमारी एसआईसी। एसआईसी को यहाँ पे कौन आ, उसके मेंबर्स को कौन अपॉइंट करेंगे? Governor on the recommendation of a committee, और उस कमेटी के मेंबर्स कौन होंगे? चीफ मिनिस्टर एंड ओपोजिशन के leader in the legislative assembly and state cabinet minister. Next आते हैं सीवीसी। तो यहाँ पे सीवीसी को भी प्रेसिडेंट के द्वारा ही अपॉइंट किया जाएगा on recommendation of the prime minister. यहाँ पे भी कौन रिकमेंड करेंगे? या तो प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन के लीडर होंगे जो लोकसभा में वो। नेक्स्ट है union minister of the home affairs. Next आती है सीबीआई। तो सीबीआई को यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव किया जाएगा। जो सेंट्रल गवर्नमेंट है appoint the director of a CBI के, जो सीबीआई के डायरेक्टर होंगे उनको सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी। नेक्स्ट आती है हमारी लोकपाल एंड लोकयुक्तास। तो जो लोकपाल है वो की जाएंगी उनकी selection through a selection committee, एक कमेटी के द्वारा, और उस कमेटी में कौन कौन होंगे? पीएम होंगे और लोकसभा के स्पीकर होंगे और ओपोजिशन के लीडर होंगे लोकसभा में वो, chief justice of India, supreme court के जज या फिर कोई एमिनेंट जूरिस्ट जिसको जो है जुडिशरी की अच्छी खासी नॉलेज हो। और जो लोकयुक्ताज हैं, लोकयुक्ताज के मेंबर्स की अपॉइंटमेंट किसके द्वारा की जाएगी? गवर्नर के द्वारा। नेक्स्ट आती है एनआईए। तो एनआईए के मेंबर्स की यहाँ पे अपॉइंटमेंट की जाएगी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। सो नेक्स्ट अब हम देखते हैं इनकी कंपोजिशन। सो कंपोजिशन में सबसे पहले आती है नीति आयोग। सो नीति आयोग में क्या है कि जो इसके चेयरपर्सन होंगे नीति आयोग के वो होंगे हमारे प्राइम मिनिस्टर जी। नेक्स्ट जो गवर्निंग काउंसिल होगी उसमें कौन कौन होगा? सीएम ऑफ ऑल स्टेट, सारी स्टेट के सीएम, सारी यूटीज के सीएम, वो जो यूटीज जहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली है, और lieutenant governor of the UTs, और जिन जहाँ पे जो लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है उन यूटीज के लेफ्टिनेंट गवर्नर, और कुछ रीजनल काउंसिल्स होंगी और स्पेशल इनवाइटीज होंगे। और यहाँ पे और कौन होगा? Full time organisational framework. So next आती है एनएचआरसी। सो एनएचआरसी के जो चेयरपर्सन होंगे वो होंगे retired chief justice of India या फिर रिटायर्ड जज ऑफ अ सुप्रीम कोर्ट। और जो पांच मेंबर होंगे यहाँ पे बाकी वो होंगे सर्विंग या फिर रिटायर्ड जज of a Supreme Court and High Court, कि वो जज जो सर्विंग सर्व कर रहे हैं या फिर रिटायर हो चुके Supreme Court and High Court के, वो यहाँ पे इनके मेंबर्स की तरह एज अ मेंबर जो है वो अपॉइंट किए जा सकते हैं। और और कौन होगा यहाँ पे? सेवन एक्स ऑफिशियो मेंबर्स और सात एक्स ऑफिशियो मेंबर्स होंगे। नेक्स्ट आता है S H R C. So H S R C के जो चेयरमैन हैं वो होंगे रिटायर्ड चीफ जस्टिस या फिर रिटायर्ड जज ऑफ द हाई कोर्ट, और इसके जो दो मेंबर्स होंगे वो होंगे सर्विंग या फिर रिटायर्ड जज ऑफ द हाई कोर्ट या फिर डिस्ट्रिक्ट जज। नेक्स्ट आती है सी आई सी। सो सी आई सी की कॉम्पोजिशन क्या है यहाँ पे? इसमें कौन होंगे? चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होंगे और जो अदर सिक्स इंफॉर्मेशन कमिश्नर होंगे वो, और यहाँ पे जो ये अदर मेंबर्स हैं, जो सिक्स इंफॉर्मेशन कमीशन है, इनकी जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है वो सिर्फ टेन तक हो सकती है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकती। नेक्स्ट आती है एस आई सी। तो यहाँ पे इसके मेंबर कौन होंगे? Staff state chief information commissioner और maximum ten state information commissioner, यानी कि एक स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होंगे और मैक्सिमम दस स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर हो सकते हैं यहाँ पे। सो नेक्स्ट आता है सीवीसी। सो सीवीसी के यहाँ पे चेयरपर्सन कौन होंगे? सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, उनको क्या बोला जाएगा? सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर। और मैक्सिमम टू और मेंबर्स हो सकते हैं जिनको हम क्या बोलेंगे? विजिलेंस कमिश्नर। सो नेक्स्ट आता है सीबीआई। सीबीआई में कौन होगा? एक डायरेक्टर होंगे, एक स्पेशल डायरेक्टर और कुछ एडिशनल डायरेक्टर्स। नेक्स्ट आता है लोकपाल एंड लोकयुक्तास। तो इसमें कौन होंगे? एक चेयरपर्सन होंगे और अदर मेंबर्स होंगे। नेक्स्ट आता है एनआईए। सो एनआईए को जो यहाँ पे हेड करेंगे वो किया जाएगा डायरेक्टर जनरल के द्वारा। नेक्स्ट आता है एनडीएमए। सो एनडीएमए में एक चेयरपर्सन होंगे और कुछ अदर मेंबर्स होंगे और इन अदर मेंबर्स की जो स्ट्रेंथ है वो मैक्सिमम नाइन हो सकती है। और यहाँ पे जो इसके पीएम हो, जो पीएम है वो इसके as a ex officio chairman काम करेंगे। सो नेक्स्ट अब हम देखते हैं इनकी टर्म एंड एज के बारे में। सो टर्म एंड एज के बारे में सबसे पहले है एनएचआरसी। सो एनएचआरसी में क्या है कि उसके मेंबर्स जो हैं वो या तो तीन साल के लिए रहेंगे या फिर seventy years of the age की, अगर तो उनके तीन साल कंप्लीट हो रहे हैं तब तक, या फिर अगर तीन साल कंप्लीट होने से पहले सेवेंटी ईयर्स के हो जाएं बाय एज तब तक। सो नेक्स्ट है S H R C. S H R C का भी सेम यही है कि या तो तीन साल के लिए रहेंगे वो या फिर अपनी एज के सेवेंटी ईयर्स कंप्लीट होने तक। सो नेक्स्ट आती है सी आई सी, और सी आई सी के बारे में यहाँ पे जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा प्रेस्क्राइब किया जाएगा और इनकी एज यहाँ पे जो रखी गई है वो सिक्सटी फाइव ईयर्स रखी गई है और यही सेम चीज़ वो जो है वो एस आई सी के लिए भी है।
नेक्स्ट आती है सीवीसी। तो सीवीसी के बारे में यहाँ पे क्या है कि या तो फोर इयर्स का टेन्योर होगा, टेन्योर होगा या फिर उनकी सिक्सटी फाइव ईयर्स की एज कंप्लीट होने तक। नेक्स्ट है सीबीआई। तो सीबीआई की यहाँ पे टू इयर्स का टेन्योर होता है। नेक्स्ट आती है लोकपाल एंड लोकयुक्तास। तो लोकयुक्ता के बारे में, लोकयुक्तास के बारे में यहाँ पे क्या दे रखा है कि या तो वो फाइव इयर्स कंप्लीट हो उनके या फिर उनकी एज सिक्सटी फाइव ईयर्स तक हो जाए। So next N I A and N D M A के बारे में यहाँ पे कुछ भी नहीं बताया गया। नेक्स्ट आती है इनकी रीअपॉइंटमेंट कि किनको रीअपॉइंट किया जा सकता है। सो एन एच आर सी में क्या है कि ये एलिजिबल होते हैं रीअपॉइंटमेंट के लिए, बट अगर इनका टेन्योर कंप्लीट हो जाए देन उसके बाद ये एलिजिबल नहीं होते हैं एम्प्लॉयमेंट के लिए किसी भी स्टेट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट में। नेक्स्ट सेम चीज़ आती है एस एच आर सी के लिए। तो यहाँ पे ये भी जो है वो रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल होते हैं, बट इनका टेन्योर कंप्लीट होने के बाद ये स्टेट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी भी एम्प्लॉयमेंट में री एलिजिबल नहीं होते हैं। सो नेक्स्ट आती है सी आई सी। तो सी आई सी के मेंबर्स यहाँ पे रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल नहीं होते। Then same for S I C and C V C, और इन दोनों के मेंबर्स भी एलिजिबल नहीं होते हैं रीअपॉइंटमेंट के लिए। नेक्स्ट है लोकपाल एंड लोकयुक्तास, इनके मेंबर्स भी एलिजिबल नहीं होते हैं रीअपॉइंटमेंट के लिए। सो नेक्स्ट अब हम देखते हैं इनका रिमूवल कि किसके मेंबर्स को कौन रिमूव कर सकता है। सो, सबसे पहले आता है एन एच आर सी। तो N H R C and S H R C इन दोनों के मेंबर्स को अगर रिमूव करना हो तो वो कौन करेंगे? प्रेसिडेंट करेंगे। नेक्स्ट है सी आई सी। तो जो सी आई सी है इसके मेंबर्स को भी प्रेसिडेंट के द्वारा ही रिमूव किया जाएगा। नेक्स्ट है S I C and S I C की बिकॉज ये स्टेट के लिए होती है तो यहाँ पे अगर इसके मेंबर्स को रिमूव करना है आपको तो वो गवर्नर के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट आता है सी वी सी। तो सी वी सी के मेंबर्स को भी प्रेसिडेंट के द्वारा ही रिमूव किया जाएगा। सो नेक्स्ट आती है इनकी salary allowances and service condition के बारे में। तो नीति आयोग के बारे में यहाँ पे कुछ भी नहीं बताया गया है। सो, जो एन एच आर सी है तो एन एच आर सी की जो सैलरी अलाउंसेज है, इनकी सर्विस कंडीशन है वो डिटरमाइन की जाएगी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। एंड सेम चीज़ होगी एस एच आर सी के लिए। So H S R S H R C के मेंबर्स की भी यहाँ पे सैलरी अलाउंसेज जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा डिटरमाइन की जाएगी, बिकॉज ये स्टेट के लिए होता है तो यहाँ पे स्टेट डिटरमाइन करेगी, और एन एच आर सी जो है वो नेशनल होता है तो यहाँ पे सेंट्रल के द्वारा डिटरमाइन की जाएगी। नेक्स्ट आती है सी आई सी। तो सी आई सी के यहाँ पे जो प्रिस्क्राइब करी जाएगी सर्विस अलाउंसेस वो की जाएंगी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, एंड सेम एस आई सी के लिए भी यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही प्रिस्क्राइब किया जाएगा। सो नेक्स्ट आती है सी वी सी। तो सी वी सी के जो मेंबर्स होंगे उनकी जो सैलरी एंड अलाउंसेस होगी, उनकी जो सर्विस कंडीशन होगी वो सेम होगी as a chairman and members of a U P S C. कि जो सैलरी एंड अलाउंसेस, जो सर्विस कंडीशन यूपीएससी के मेंबर्स और उनके चेयरमैन को दी जाती है वो यहाँ पे सीवीसी के मेंबर्स और उनके चेयरमैन को दी जाएगी।
So next CBI and Lokpal, Lokayuktas, NIA and NDMA, इनके बारे में यहाँ पे कुछ भी नहीं बता रखा था। सो, जितने भी मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे मेन मेन मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर दिए हैं वो। सो, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.